हेलो गाइज वेलकम टू आवर नियो वीडियो देश में नदियों की हालत तो आप सभी जानते ही होंगे गौर्मे नदियों की साफ सफाई के लिए हर साल कोई न कोई प्रुजेक्ट लेकर आती है लेकिन इन सब के बावजूद कुछ नहीं होता नदियों को साफ कैसे रखना है ये हमें मेघाले के लोगों से शिखना चाहिए मेघाले में एक नदी है उमंगोट नदी जिसे भारत की सबसे साफ नदी कहा जाता है यह ब्यूटिफूल नदी मेघाला की कैपिटर सिलॉंग से 95 किलोमेटर दूर इंडिया बंगलादेस बॉरडर के पास इस्तित इस्ट जैंतिया हिल जिले के दाव की टाउन में बहती है उमंगोट नदी तीन गाओं दावकी, दारंग और सेनांडो से होकर बहती है इन तीन गाओं में करीब 300 घर हैं और सभी लोग मिलकर इस नदी की सफाई करते हैं सबसे खास बात यह है कि इस नदी में गंदगी फैलाने पर लोगों से 5000 रुपय तक का जुर्माना वसूला जाता है महिने में 3-4 दिन कमिनिटी डे होते हैं इस दिन गाओं के हर घर से कम से कम एक वेक्ती नदी की सफाई के लिए आता है उमंगोड नदी साफ ही नहीं बलकि उसके आसपास का नजारा भी बहत खुबसूरत है हरे भरे जंगलों के बीच स्थित इस नदी की तुनना लोग त्वर्ग में बहने वाले नदी से भी करते हैं ऐसे ही और इंट्रेस्टिंग वीडियो दिखने के लिए चैनल को लाइक, सस्क्राइब, सेयर करना ना भूलें